जय हिंद। का हाल चाल है हो छुआ लोगिन? बाबू utpad sipahi के जो तोहिन फॉर्म भरले होबे हो उ सब खातिर ई वीडियो काफी महत्वपूर्ण हो। हमहू कोशिश कैले हिये हो भैया लोगिन कि हमहू तोहिन के एक हम डिजिटल तरीका से तोहिन के हम कहानिया के समझाइए हो। सब पात्र के हम तोरा फोटो दिखा के समझाइए, ई हमर कोशिश रहले बाबू। तोहिन के पसंद अइतौ कि नहीं तनी यह बतिया हमरा कमेंट सेक्शन में लिख के तोहें बतेबे। बाबू utpad sipahi khortha syllabus के अनुसार एक तोहिन के किताब पढ़े खो, जौन किताब के नाम हको बाबू दु डाइर जिरहुल फूल। दु डाइर जिरहुल फूल के अंदर तोरा एगो कहानी पढ़े खो, जौन कहानी के नाम हको बाबू रइसका, और जेकर लिखवैया हथुन बाबू बंसीलाल बंसी। बंसीलाल बंसी ई कहानी के लिखवैया हथिन बाबू, जौन कहानी के नाम हकै रइसका। बाबू अकरो में वह चीजवा सेट करो है हो, अकरो में प्यार प्रसंग के भाव देखावल गेल है, प्रेम प्रसंग के कहानी है कहो भैया। अब वह सरिया यहाँ बैठो है कि दिल की बाजार में दौलत देखी नहीं जाती, हो जाए प्यार तो सूरत देखी नहीं जाती। अरे दिल की बाजार में दौलत देखी नहीं जाती, हो जाए प्यार तो सूरत देखी नहीं जाती। अरे लुटा दो एक ही इंसान पे सारी दौलत, अरे लुटा दो एक ही इंसान पे सारी दौलत, क्योंकि चीज पसंद आ जाए तो कीमत नहीं देखी जाती। ओकरे में बाबू ई कहानिया के जे हीरो हको ओकर नाम हको बाबू रइसका। हीरो के नाम हको रइसका और हीरोनिया के नाम हको बाबू झुनिया। हीरोनिया के नाम हको बाबू झुनिया। यकर में टोटल जे पात्र के संख्या है बाबू तो हिनके हम बता दलिए कि टोटल छह पात्र हथु, ओकरा में माने छह लोग एकरा में हथु। पहला हो बाबू रइसका, दूसरा हो रइसका के प्रेमी, रइसका एक हको आका झुनिया, माने झुनिया और रइसका एक दोसर से प्यार करो हथु हो भैया। तो दू गो ई भलथु दुनू प्राणी। अब एकरा में झुनिया के तीन गो सहेली भी होथिन, कर्मी, चमकी, मुनिया। और ई रइसका के दोस्त गुजरा, रइसका के दोस्त गुजरा और झुनिया के तीन गो दोस्तीन कर्मी, चमकी और मुनिया। टोटल छह पात्र हथु एकरा में बाबू, जकर नाम आल हो।
जकर नाम आल हो। एगो सेठ के भी नाम आवो है, लेकिन ओकर बात छोड़, ओकर की नाम ठेकान है ककरो पता नहीं है। तो यह है ओकरा बाबू रइसका। रइसका के बाबू शादी लगल रहो है झुनिया के यहाँ, झुनिये से एकर शादी सेट होल रहो है। और वह ही रइसका के एक दिन प्रोग्राम करे लेके जाए के रहो है। तो रइसका ककरा को थी कहानियां के तोरा हम विस्तार से बताओ ही हो भैया। रइसका किसे कहते हैं बाबू? रंगीला मिजाज वाले व्यक्ति को हम लोग रइसका कहते हैं। रइसका बाबू नाचने, गाने, प्रोग्राम करने, झूमर करने में बड़ा ही आदमी तेज रहता है। अगर कोई भी अखाड़ा में ही पहुंच जाता है, कोई भी ऐसा मैदान में अगर पहुंच जाता है जहां कोई सांस्कृतिक कार्यक्रम हो रहा हो, अगर ये बंदा अगर पहुंच जाए ये रइसका, तो वहां ना माहौले चेंज कर देता है, सबको मने मद हो मदमोश कर देता है, सबको उसमें रमा देता है, सबको अपने संस्कृति, अपने कला के माध्यम से सबको अपने ओर आकर्षित कर लेता है। इसमें ये है कला, सबको उसी क, उसी माहौल में ढाल देता है, सारी दुनिया की टेंशन को भुला देता है। ऐसा ये डांस करता है, ऐसा ये अपना कला दिखाता है। तो यही आप लोग ध्यान में रखेंगे बाबू कि इतने पात्र थे। पात्रों की संख्या अगर बात की जाए तो पात्रों की टोटल संख्या की बात की जाए तो टोटल संख्या छः है। अखरा पूछते हो भैया नायिका के है हो, तो बतेबे भैया कि झुनिया हको, झुनिया और हीरोवा के हो, नायक के हो, तो रइसका रो है बाबू। इनखर लिखवैया के है हो, तो लिखवैया हको बंसीलाल बंसी। बंसीलाल बंसी के बारे में तोरा हम यहाँ ज्यादा नहीं बतेबे हो भैया, काहे कि जब तोरा हम चासा कहानी पढ़ावो लिए तो बंसीलाल बंसी जी के बारे में वहाँ से विस्तार से जानकारी, वहाँ तो इनके विस्तार से जानकारी देले हलिए। याओ तो देख ले, ई कौ रइसका और यह कौ झुनिया, यह दुनू बाबू प्यार करो हथिन हो। आ लास्ट में पवित्र बंधन अर्थात पति पत्नी के बंधन में लोग जुड़ भी जाते हैं। कहानी की शुरुआत यहाँ से होती है, आप लोग थोड़ा सा इसे ध्यान देंगे।
माहौल को पहले समझ में बाबू, माहौल को पहले समझना है। यहाँ कह रहा कि भादर महीना माने भादावा के महीना के एकादशी के रात हलै बाबू, एकादशी के रात हलै माने धहदह इंजोरिया हलै, धहदह इंजोरिया हलै मने ऐसने ना बुझालै कि सरवा अभी दिन हो कि रात हो, मने इंजोरिया लहकल हलै। तो वह तरी इंजोरिया बड़ा भयंकर इंजोरिया हलै बाबू, रतियो लागू है दिन लखे। और कौन दिन हलै बाबू? तो भादो मास के एकादशी के रात हलै, एकादशी के रात हलै बाबू। वह तहिया करम पूजाई के काम हो हलै, मतलब करम के पूजा भी हो हलै। करम पूजा हो हलै तो करम पूजा में आदमी ऐसे वहाँ माहौल बनैले रोथिन औरतियन, गांव टोला मोहल्ला के लोग बाबू माहौल सब लोग बनाए हुए रहते हैं, क्योंकि पूजा रहता है और पूजा की उत्साह रहती है। और माहौल बनाने के लिए बाबू मांदर भी लाया गया था। सांस्कृतिक कार्यक्रम का एक ये साधन होता है बाबू मांदर। तो मांदर का भी वहाँ आवाज मने गूंज रहा था, लोग मांदर भी बजा रहा था, ढोल बजा रहा था, ये सारी चीजें बजा रहा था। और वहाँ का उमंग ही कुछ अलग था क्योंकि पर्व त्योहार था। अब यहाँ की औरत क्या की थी, यहाँ तो करम डायर में पूजा उजा तो की, तो बाबू करम डायर है हो, करम डायर में पूजा उजा की और औरत जो है ना बगल के गांव से कुछ झूमर खेलवा को बुला ली, झूमर करने वाले लोगों को बुला दिए सांस्कृतिक कार्यक्रम करने के लिए। और जब सभी को पता चला कि ई झूमर खेलवा में रईसको आ रहा है, माने रईसका आ रहा है, तो रईसका के नाम पे यहाँ ज्यादा भीड़ जम गया बाबू, क्योंकि रईसका जो है सांस्कृतिक कार्यक्रम के लिए इसका नाम ही काफी था। जहाँ लोग रईसका का नाम सुनता था वहाँ भीड़ लगा देता था, क्योंकि रईसका नाचता ही ऐसा था, माने ऐसा ही माहौल ही बना देता था। तो इनके नाम पे जो है बहुत सारी भीड़ जम गई थी। और ये जो कार्यक्रम होने वाला था, ये कार्यक्रम होने वाला था बाबू रईसका के ससुरारी के गांव में। रईसका के ससुरारी के गांव में ये कार्यक्रम होने वाला था।
अब बाबू रईसको सोचलकै कि जा रहलिए हम अपन होवे वाला ससुराल में, हमर ससुराल होवे वाला ससुराल मने अभी सदिया नाय भेल हले बाबू, होवे वाला ससुराल में जा रहलिए, वहाँ तनी हमरा प्रदर्शन अनोखा करे पड़तै, बेस प्रदर्शन करे पड़तै, जे काहे कि हमर जे होवे वाली कन्या है, होवे वाली जे हमर मेहरारू है, पत्नी है, उ गाँव में हमर खेला तो देखे ले जरूरे अतै, हमर कार्यक्रम देखे ले तो जरूरे अतै। इसलिए सबसे बेस मने आज तकिल जहाँ आज तकिल जितना भी हम प्रोग्राम कर लियो ओकरा से सबसे बेस प्रोग्राम आज हमरा करे ले पड़तै। अगर नहीं करबै तो हमर वहाँ बेइज्जती है, काहे कि वहाँ हमर होवे वाला ससुराल नहीं हकै। बाबू रईसका के नाम सुनते ही वहाँ भिड़िया तो उमड़ गेल हले हो, भिड़िया तो जम गेल हलो, देखे न पाना यहाँ भिड़िया कितना हो। भीड़ देखिए यहाँ कितना है बाबू, बहुत सारा भीड़ है। और ये अखाड़ा के बगल में ये सारा का सारा भीड़ है। एक एक करके सारे नचनिया लोग आ रहे थे, माने झूमर करने वाले लोग आ रहे थे। और ये जो बगल बगल में लोग हैं वो सभी को देख रहे थे, ये सारे झूमर करने वाले लोगों को, लेकिन लोगों को मजा नहीं आ रहा था। अब ये जो देख रहे हैं आप इसको, ये है झुनिया, ये है झुनिया। ये बेचारी उचक उचक के देख रही है कि हमर रईसका ना आ रहा है, सब झूमर खेलवन आ रहलथिन लेकिन हमर रइसका काहे नहीं आ रहा है। वह भरी बेचारी जे है उचक उचक मुंडिया उचक उचक के देख रहा है कि रईसका ना आ रहा है। देखी उचक उचक के ही देख रहा है कि हमर रईसका ना आ रहा है, एकर नजरिया सोझे यहाँ पड़ू रहा है, लेकिन एकर रईसका यहाँ अभी तक नहीं आल है। इतना करते ही झुनिया के एकर सहेलियन बाबू, देखो ही सहेलियन हथिन, सहेलियन के नाम हके बाबू, एक के नाम हको कर्मी, एक के नाम हको चमकी, एक के नाम हको मुनिया। ये तीनों के मुंडा देखो रहली ने, ई अकरा को थी झुनिया के कि गे झुनिया एतना व्याकुल होले ठीक नहीं खै नुनी, एतना व्याकुल नहीं हो। फिर ई झुनिया की करो है बाबू, ई झुनिया अपन सहेलिया के डांटो है, बोला बक खाली तो हिन हमर मजा ले रहे।
फिर दल पे दल आता गया, दल पे दल इधर से आता गया, अपना प्रदर्शन दिखाता गया, क्योंकि कई गांव के यहाँ झूमर खेलवा लोग आए थे। जैसे इन लोग अपना प्रदर्शन दिखा रहे हैं, सांस्कृतिक कार्यक्रम कर रहे हैं, ठीक उसी प्रकार से कई दल के दल आए, लेकिन उसमें रइसका नहीं आया। जब रइसका नहीं आया तो फिर से ये जो है झुनिया, झुनिया की जो सहेली है कर्मी चमकी, जो मुनिया आपकी है, तो ये जो है कर्मी वो चिट्टी काटती है और झुनिया को कहती है कि गे झुनिया तोर हीरा भाग गेलो गे, तोर हीरा भाग गेलो, तोर हीरा लागो आज यहाँ नाय नाचतो गई तो, और सबके इंतजार हले बाबू रइसके के। फिर झुनिया कोई भत खाली बकर बकर करो ही गे, खाली बकर बकर करो ही, और इतना कह करके ये जो है वो कर्मी पे गुस्सा जाती है। कौन गुस्सा जाती है बाबू? तो ये झुनिया जो है वो कर्मी पे गुस्सा जाती है। उधर बेचारी झुनिया व्याकुल है रइसका के देखे खातिर, और रइसका जे है पर्दवा के पीछे सोचो रहे कि एक नजर हमरो झुनिया से मिल जीते हेल तब तो हम गर्दे उड़ा दतिए हेल। यह बेचारा सोचो रहे कि होवे वाला ससुरारी में पहला पहला प्रोग्राम करे जा रही है, तनी एकरा में तनी बड़ी बेस प्रोग्राम करतिए हेल, नहीं तो हमारा नाम खराब हो जीते। दूसरा बात यह सोचो है कि जैसे उतरतिए हेल तैसे एक बार झुनिया से नजर मिल जीते हेल तो हमरो एगो अलगे एनर्जी मिल जीते हेल, झुनिया से खाली नजर से नजर मिल जीते हेल तब हमरा मजे आ जीते हेल। यह बेचारा बड़ी चिंता में रहो है। जब यह बेचारा बड़ी चिंता में रहो है, यह चिंता करते करते बाबू या जा है अखरवा में। अखरवा में आ जाहो के बाबू रइसका आ जाहो, और रइसका के नजरिया जे परो हो वो हचाक से परो हो बाबू झुनिया पे। एने ओने बड़ी खोजो है लेकिन बाद में पड़ो है झुनिया पे। झुनियो के नजरिया पड़ो है जाकर के रइसका पे। दोनों के नजरिया बाबू मिल जाहे। अब जब दोनों के नजरिया जब मिल जाहे तो अखनिन के सुख के अनुभूति हो है बाबू। जब रइसका एले हेल ने तो एड़िया तक धोती पहन ले हलो, एड़िया तक धोती पहन ले हलो, चरक धोती पहन ले हलो, गंजी पहन ले लई तो यहाँ पिक्चरवा में उघारे हो, गंजी पहन ले हलो और फूल के माला लगेले हलो। अइलो यने ओने देखलको, बाद में एकर नजरिया मिल गलो झुनिया से। जब नजरिया एकर बाद में मिल गलो झुनिया से आप यहाँ देख पा रहे होंगे बाबू, जो ये सारी ये चीजें हैं ना, ये आपका अखरा है, ये आपका अखरा है, ये आपका करम डायर है, यहाँ नचवैया लोग हैं। नजर मिल गया, पूरा भयंकर बाबू प्रदर्शन किया, पूरा भयंकर प्रदर्शन किया। अब जो है झुनिया वो मने मने बड़ी खुश होने लगी, उड़ने लगी। और झूमर जो देख रहा था सारे लोग जो है मात गए, मने उसका जो है रसपान करने लगे, उस खेला का सब जो है आनंद लेने लगे, उस झूमर का सब आनंद लेने लगे। झूमर दिखाते दिखाते बाबू भोर हो गया। और जब भोर हो गया तो अंत में रइसका को पुरस्कार दिया गया। भोर में पुरस्कार मिला यहाँ रइसका को, लेकिन रइसका को अभी भी लग रहा था कि पुरस्कार तो मिल गलो, पुरस्कारवा तो मिल गलो, लेकिन जे असली पुरस्कार हलो उ नाय मिललो। हमर खातिर असली, एकर खातिर असली पुरस्कार तो ई पगली हलो झुनिया। तो यह को है कि पुरस्कारवा तो हमरा मिल गलो, लेकिन असली पुरस्कार जे हलो उ तो हम खोले एलियो, इसलिए ई बेचारा के आधा अधूरा लागो लगलो, अगर जिंदगी बेकार लागो लगलो। फिर यहाँ से सभी लोग बाबू घर से सॉरी अखाड़ा से वापस घर चले आए, वापस घर चले आए। जब घर वापस चले आते हैं तो ई रइसका को अब घर के काम में बिल्कुल भी मन नहीं लगता है। देखिए प्राइज तो ले लिया, घर तो वापस चल गया, लेकिन इसको अभी यूं लग रहा है ना कि पुरस्कार तो मिला, लेकिन असलिया पुरस्कार तो वहीं छोड़ के हम आए हैं। घर में गया, घर तो घर का काम में कोई मन नहीं लगने लगा। बाबू किसी तरह से बरसा पार हुआ, किसी तरह से बरसा पार हुआ। और बाबू 14 जनवरी बाउंडी परब आया और वहीं ये जो है वो नदी नहाने के लिए वो रइसका चल जाता है। 14 जनवरी को नदी नहाने के लिए चल जाता। देखी मुंडला यहाँ बैठल हो, यह है कौ रइसका, यह नदिया नहा ललको और पथला पे जा करके बैठ रहा और अपने मने मने बाबू सोचो हलो, पत्थर के ऊपर बैठकर सोचो हलो। तब तक दूरे से देखलको कि एगो लड़की के झुंड आ रहलो गीत गैले गैले, और ओकरा में हो हमर झुनिया, हमर झुनिया हो। और ई जे समैया हलो बाबू वो अड़बेरिया के हलो, मतलब शाम शाम के समय का ये, शाम शाम का ये समय था, अड़बेरिया का समय था।
फिर इन लोगों की आपस माने शादी हो जाती है। शादी होने के बाद झुनिया जो है वो रईसका के घर जाता है। देखिए ना, ये रईसका जो है बाबू नदी के किनारे, नदी है, नदी के किनारे जो है पत्थर पे बैठा हुआ है और ये अपने मन में मन में सोच रहा है कि गे सोना कहाँ तो छूट गल ही गे, पुरस्कार तो हम लियो तोर गाँव से, लेकिन असली पुरस्कार तो तोहे न हली, मने पगला गया है, प्यार में अंधा हो गया है। तो वही आ करेगी असली पुरस्कार तो तोहे न हली गे। तो यह मैं सोच रहा तब तक झुनियो मिल गई, गीत गीत गाते गाते आ रही थी, नदी के पास मिल गई, इन लोग का शादी हो गया। शादी हुआ था बाबू, कुछ दिन ही बीता था, फिर रईसका के पिताजी इस दुनिया में नहीं रहते हैं और सारा परिवार की जो जिम्मेदारी होती है वो रईसका के माथे पे आ गिरती है। रईसका के मुंडा पे बाबू बड़ी बड़ा जिम्मेदारी आ जा है हो, मथवा पे बड़ी बड़ा जिम्मेदारी आ जा है बाबू पिता के मृत्यु के बाद। अब जे लड़के, अब और क्या हुआ, कुछ दिन के बाद इसके घर में एगो खुशी भी आया, इन लोगों को एक छोटा मोटा माने गोल मटोल खुशी के रूप में इसका बेटा भी हुआ। अब ई जे झुनिया हलो, झुनिया पहले अकर नाच गान के प्यार करो हलो। अब नाच गान के प्यार करो हले बाबू, यह बेचारा के समय मिलो ले तो नाच गान करो हले, तखने बाप जियो हले, बाप बच्चो हले, तो ई बेचारा नाच गान कर लो हले। अब बप्पा नहीं रहले ई दुनिया में तो खाए ले बाबू दिक्कत हो, खाए पिए में दिक्कत हो लगले, तो झुनियो अपन मुँह खोल देलकै आर कहलकै कि तोई कौन काम करो ही जकरा हमनी के पेटे नहीं भरो, यही तो कौन काम करो ही, ई कौन तोर काम हको से ऐसे अब नहीं चलतो, कुछ सोचबे कि नहीं सोचबे, आगे के दुनिया के बारे में कुछ सोचबे कि नहीं सोचबे, ऐसे अब नहीं चलतो। तो बेचारा यह सोचो लगले कि हाँ बात तो ठीके है, खाए पिए में दिक्कत हो लगले बाबू, असली तो पसीना सदिया के बादे न निकलू है हो। तो यह बेचारा कल के जा ही और रोजगार के तलाश में रांची चला जाता है। रांची चला जाता है घर छोड़ करके, घर छोड़ करके रांची चला जाता है। और अपना वहाँ एक दोस्त इसका रहता है जिसका नाम रहता है गुजरा। गुजरा के पास जाता है, कहो की बताइयो भाई हमर घर में यह यह दिक्कत हलो, बाप हमर जे हलो जिम्मेदारी संभाल ले, वो अब बाप हमर रहलो नहीं, परिवार के जिम्मेदारी हमरे ऊपर आ गलो हो गुजरा भाई। तो ऐसन कर तू रांची में रहो ही, ऐसन कर हमरो कोई काम धाम लगा देहो, नाच कूद से कुछ नहीं हो, हमर पेटे नहीं भरो तो परिवार के हम कैसे संभालबो। तो ये जे गुजरा है बाबू, गुजरा कौन है? रईसका का जो दोस्त है वो गुजरा जो है वो अपना सेठ के पास जाता है और इस सेठवा से कहता है कि तनी हमर दोस्त आल है, तनी स्थिति ठीक नहीं है, तनी एकरा रिक्शवा दिला दे है। तो, तो ये है बाबू रईसका, और रईसका रोड पे रिक्शा को निकालता है और चलाना स्टार्ट कर देता है, चलाना स्टार्ट कर देता है। रिक्शा क्या चलाएगा बाबू, शुरुआत में जब आदमी घर से बाहर जाता है तो घरे का बड़ी याद आता है। फिर इसको अपना कला के बारे में याद आने लगा, मैंने अखाड़ा में जो नाच गान करता था उसके बारे में वो याद कर रहा है कि हम कैसे पहले नाचो गाओ हली, अभी की हो गए समैया। कभी अपना मेहरारू के बारे में सोच रहा है, कभी अपना बेटा के बारे में सोच रहा है, मैंने अपने परिवार के बारे में सोच रहा था और अपने कला के बारे में सोच रहा था, अपने सांस्कृतिक कार्यक्रम के बारे में सोच रहा था। अखाड़ा बाबू एक सांस्कृतिक कार्यक्रम जहाँ होता है, वो एक सामाजिक स्थल होता है, उसी को हम लोग अखाड़ा कहते हैं। अखाड़ा किसे कहते हैं? ये जो चीज़ें हम आपको अभी दिखाए थे इसी को हम लोग अखड़ा कहते हैं। ये आप देख पा रहे हैं, ये जो चारों तरफ चबूतरा जैसा गोल गोल नहीं बना हुआ है, पूरा ऐसे गोल, इसी को हम लोग आप, आप अखड़ा कहेंगे, है ना, इसी को आप अखड़ा कहेंगे। तो यही बात था बाबू, कहाँ से कहाँ जीवन चली गई, यही था आपका कहानी। अब आपको अगर इसे लाइन बाय लाइन समझना चाहते हैं तो ऐप में बाकी का वीडियो डाल दिया जाएगा बाबू। utpad sipahi वालों का फिर से एडमिशन स्टार्ट कर दिया गया है। अगर आप एडमिशन लेंगे तो nine seven seven one zero eight zero three zero two पे कॉल करेंगे और पूरी जानकारी प्राप्त करने के बाद आपको वहाँ वीडियो दिए जाएंगे। जैसे सीजीएल वालों को पढ़ाया गया, वहाँ फिर आपको डिटेल नोट्स दिए जाते हैं, फिर आपको वहाँ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन दिए जाते हैं। अगर अधिक जानकारी के लिए आप nine seven seven one zero eight zero three zero two पे कॉल कर सकते हैं। खोरठा स्पेशल क्लास आपको अभी वहाँ तीन सौ निन्यानवे रुपये में दे दिया जाएगा। तो ठीक है हो छुआ लोगिन, बाबू मिलो ही है बाद में हो, तब तक रखे हो अपन ध्यान।